Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ टमाटर और लहसुन की रोस्टेड चटनी की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसमें बिल्कुल भी हम ऑयल का यूज़ नहीं करेंगे। रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। चलिए तो बनाना हम शुरू करते हैं। इसके लिए हमने ये देखिए लाल लाल टमाटर लिए हैं। टमाटर सख्त हैं पर लाल हैं। घुले हुए टमाटर आप चटनी के लिए मत लीजिएगा। और इसके साथ ही हमने ये एक लहसुन की गांठ ली है। दोनों चीज़ों को हमें रोस्ट करना है। यहाँ पर हम गैस पे स्टैंड रख दिया है हमने और गैस के आसपास हमने एल्युमिनियम का फॉइल लगा दिया था। इससे जो गैस हमारी गंदी नहीं होगी, क्योंकि टमाटर से बहुत ही ज़्यादा रस गिरता है। टमाटरों को हमने उल्टा करके जाली पर रख दिया है और टमाटर को उलट पलट करते हुए अच्छे से हम भून लेंगे। और जब टमाटर अच्छे से भुनेंगे तो जो टमाटर के ऊपर स्किन होती है ये अपने आप हटने लगेगी। ये देखिए हमने उलट पलट करते हुए बहुत अच्छे से टमाटरों को भून लिया है और टमाटर बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। अब एक एक कर सारे टमाटरों को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये चटनी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। अब उसी स्टैंड पर हम लहसुन को रख देंगे और साथ में दो हरी मिर्च और लहसुन को भी हम अच्छे से भून लेंगे। पर ये काम आप गैस की फ्लेम लो करके करिएगा। लो फ्लेम पर ही अच्छे से लहसुन और टमाटर हमारे भुन जाएँगे। मिर्चें तो देखिए बहुत जल्दी से भुन चुकी, इनको हम निकाल लेते हैं। और लहसुन भी हमारा भुन चुका है। ये देखिए एक एक कली इसकी अलग होने लगी है। और भुना हुआ लहसुन खाने से सर्दी जुकाम भी जल्दी से नहीं होता। लहसुन भी हमारा भुन चुका है। अब हम लहसुन को छील लेंगे। बहुत आसानी से लहसुन छिल जाता है। ये देखिए कितनी आसानी से इसकी एक एक कली अलग हुई हो रही है। सारा लहसुन हम इसी तरह से छील लेते हैं। ये देखिए, और ये जो काला सा लगा है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। चटनी में कोई भी टेस्ट ख़राब नहीं होगा इसका। लहसुन हमने छील लिया, उसी तरह से बिल्कुल टमाटर को भी हम छील लेते हैं। इसकी स्किन हम हटा देंगे और टमाटर को भी इसी प्लेट में हम छील कर रखते जाएंगे। मिर्ची भी हमने रख ली है। अब हम एक चाकू लेंगे और टमाटर का जो ऊपर का पार्ट होता है, जो बहुत ही ज़्यादा टाइट होता है, उसको हम निकाल लेंगे और टमाटर के छोटे-छोटे हम पीस कर लेंगे। ये देखिए हमने इसका ऊपर का पार्ट निकाल दिया। ये बहुत हार्ड पार्ट होता है, इसको आप निकाल दीजिएगा। सभी टमाटरों के पार्ट हम ऊपर के निकाल देते हैं और टमाटर के हम पीस कर लेंगे।
चटनी को हम चॉप करेंगे, इसलिए हम यहाँ पर एक चॉपर लेंगे और चॉपर में सभी चीज़ों को हम डाल देंगे, टमाटर, लहसुन, हरी मिर्च, और साथ में डालेंगे इसमें कटा हुआ हरा धनिया। धनिया से चटनी में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और अब इसको हम चॉप कर लेंगे। अगर आपके पास चॉपर ना हो तो आप इसे सिलबट्टे पर भी पीस सकते हैं, पर मिक्सी में ये ज़्यादा ही पिस, ज़्यादा पिस जाएगी तो वो टेस्ट नहीं आएगा। और ये देखिए, पूरी चटनी को हमने चॉप कर लिया है। ज़्यादा बारीक इसको हमने नहीं पीसा है, थोड़ा मोटा मोटा ही हमने इसको पीसा है। एक बाउल में हम इसे निकाल लेते हैं और हमारी टमाटर और लहसुन की रोस्टेड चटनी बनकर तैयार है। ऊपर से इसमें हमने एक चम्मच भुना हुआ जीरा डाल दिया है, थोड़ा सा नमक, दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। आप इसे फ्रिज में पंद्रह दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये चटनी ख़राब भी नहीं होती। और जब घर में ये चटनी बनेगी तो आप सब्ज़ी से ज़्यादा इस चटनी को पसंद करेंगे। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और यदि आपको हमारी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जल्दी एक और नई रेसिपी के साथ मिलेंगे। Thank you.